हेलो गाइस मैं हूँ सुरज कुमार पांडे आपको नमस्कार तो गाइस आज के वीडियो में हमारे डोगी में से एक फैमिली बढ़ने वाला है जैसा कि आप देख सकते हैं यह है जीमी गाइस एक ब्रीड जो है डाबरमेन का ब्रीड है तो गाइस एक पुतिया है आप देख सकते हैं कि अभी देखने में कितना सुंदर दिख रही है जाइस आप पास से देख लिजिए तो गाइस इसका ब्रीड जो है डाबरमेन का है अभी इसको हम लेके आ रहे हैं और गाइस इसको ठंडा भी लग रहा है करीबे डेड़ महिने का भी बच्चा हो चुका है और गा पूछ है, पतली बहुत लंबी होती है। गाइस लोग कहते है कि इसका जो कान और पूछ है काट देने में ही इस कुट्टे का लूक आता है। वैसे डाबर मेन का पूछ और कान काट दिया जाता है। लेकिन गाइस हम अपने जीमी का कान पूछ काटेंगे नहीं। क्योंकि ग गाईस यह जो डावरमेन के पपी होते हैं, करीब आपको इस्टार्टिंग वही 10 हजार से इस्टार्ट होते हैं और गाईस इससे कम बच्चे मिलते नहीं हैं, गाईस यह हमें बहुत मेहनत करने के बाद मिला है, कादीमी, गिमी भई, ठाणडा लग रहा है का भई, तो गाई गाइस अभी साम के पांच बज रहे हैं, और थंडा भी धीरे-धीरे बढ़ रहा है, इसलिए इसका सरीर काप रहा है, तो गाइस इसको ले चलते हैं, रूम में, इसके लिए हम एक जगह बनाए हैं, आप जगह भी देख सकते है, गाइस सब बच्चे हमारे बाहरे में रहते हैं जो हमारे पास और बहुत बच्चे हैं बाहर में रहते हैं लेकिन चे जो जिमी है एए फेत.. बच्चों को उसी जाली मेरा भारम खाली एंगे सभी बच्चों को अंदर गुसा के ताला मार देते एंगे गैस ऩो जाली है, खाली है. इसलिए जाली में हम जीमी का घर बना दिया है. गैस चाहते तो हम फारम में जीमी को भी रख सकते थे. लेकिन गैस है रोती बहुत है, क्योंकि अभी यह एक गड़ महिने का बच्चा है, और गैस इसको हम बहुत महनत के बाद लाएं है. गैस देखिए इसको हम पालते हैं आप तो हमारे साथ जुड़े ही हैं और देखते हैं कि जीमी हमारी कितनी बड़ी होती है और कैसी दिखती है तो गैस आज का वीडियो यही था कि मेरे पास जीमी आ चुकी है आप थोड़ा देखिए इसका कान और यह देखिए तो गैस इसक आज का वीडियो यही था कि हमारे डोगी मेंसे एक निव मेंबर बढ़ चुका है तो हम सचे कि आप से भी मिलवाना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि यह ब्रीड ही डावर मैंन का है गई साज का वीडियो यही था अगर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट बोक्स में जरूर बता झाल झाल